हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से मेरे ब्लॉग में स्वागत है। तो आज मैं करूँगी बाथरूमकी सफाई। तो बाथरूम देख लीजिए, ये है बाथरूम। एक बार आपको इसकी कंडीशन दिखा दूँ। तो अभी बारिश वगैरह होती ना, पानी बहता है। और ये देख लीजिए, मैंने किया था होली के टाइम पे इसको साफ़ किया था। पूरा बाथरूम मैंने होली के टाइम पर साफ़ किया था। तो अभी ये हालत हो रखी है दीवालों की। और गेट की देख लीजिए, ये रहा गेट। गेट की भी यही हालत है, चौखटों की भी ये हालत है। तो इस गेट को साफ़ करना है और चौखट साफ़ करनी है और साइड में ये, साइड वाली ये जो दीवार है इसको साफ़ करना है। तो ये वाला वीडियो मैं बाद में करूँगी, पहले मैं खाना आना बना लेती हूँ, क्योंकि खाना बनना भी ज़रूरी है। पहले मतलब कि बच्चे जाएंगे ना, स्कूल जाएंगे, और फिर ना हस्बैंड को भी ना यहाँ से मतलब कि काम के लिए भेजना है घर से। तो मतलब ना ये पहले अपना काम कर लेते हैं, फिर उसके बाद आते हैं मतलब कि बाथरूमकी सफाई करने के लिए। तो इधर मैं ना आज बनाऊंगी सब्जी के अंदर बनाऊंगी भिंडी सब्जी। तो भिंडी को मैंने धोकर ना कट कर लिया था। इधर मैं आ गई थी। तो एक ना मेरी बहुत दिन से एक आलस वाली बात चल रही है, जो मैंने ड्रिंक पी रही थी ना, वो मैंने तीन, आज तीसरा दिन है मैंने नहीं पिया है, क्योंकि उसको पीने से मुझे ना चक्कर आ रहे थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है और चक्कर में आ ही रहे थे। तो इधर मैंने ना कल ना जैसे ना मैंने डोसा बनाया था ना, कि आपको ना एक बार बताया भी था मैंने वीडियो के अंदर कि मैंने डोसा बनाया था। तो मेरे पास है ना उड़द की दाल थोड़ी सी ज़्यादा डल गई थी, तो वो उड़द की दाल मैंने निकाल दी थी, यानी कि ना पिसी हुई उड़द की दाल मैं एक साइड में कर दिया था। मैंने सोचा कि दही बड़े बना लूँगी उड़द की दाल के। तो उड़द की दाल के जो दही बड़े बनाए हैं बड़े ही टेस्टी बने हैं। तो अब मैंने अभी खाए नहीं है, क्योंकि रात को बनाए थे, पानी में भिगो कर मैंने उसको फ्रिज के अंदर मैंने रख दिया था ताकि वो ख़राब ना हो, उसके अंदर खट्टापन ना आए। और अब ये ना बच्चा ना स्कूल के लिए लेट हो गया है, तो सब्ज़ी बन रही है, स्कूल वाली वैन आने वाली है। तो ये रहे दही बड़े, तो मैंने इसको दे दिए हैं दही बड़े। और इसके अंदर मैंने थोड़ा सा ना जीरा पिसा हुआ भुना हुआ जीरा और इसमें से मतलब कि काला नमक और थोड़ा सा नमक मिर्च चुटकी भर वो ऐड करके मैंने दिया है इसको। वो तो मना कर रहा था, मैंने कि जाता जाते मतलब कि खाते जाओ। और लंच बॉक्स है ना आज उसके पापा लेकर जाएंगे, क्योंकि मैं तो हो गई हूँ, सुबह हो गई थी बारिश, बारिश हो गई थी, तो इसके कारण से ना मैंने ना जल्द मैं मैंने सोचा कि ना शायद आज रेनी डे हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़ोर बारिश हुई थी। तो मतलब कि एक लगातार बारिश हुई थी, सवा घंटे लगातार बारिश हुई थी। मैंने सोचा आज मौसम खुलेगा नहीं, बट ना कंटिन्यू बारिश होने के कारण ना मौसम था जो एक बार में बरस गया पानी और मौसम था जो खुल गया है। अगर ना रुक रुक के बारिश होती तो वो सारे दिन बारिश होती रहती है, क्योंकि सवा घंटा बहुत ज़्यादा मायने रखता है। और सवा घंटा मतलब कि ओलाधार बारिश होती रही, तो बस वो ही है। उसके कारण से फिर मैंने कहा कि चलो मैं सो लेती हूँ, काम है बारिश में ना झिम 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 हो रहा था, पानी बह रहा बहने में लगा हुआ था, यहाँ तक कि ना जो ना किचन के पास वाली जो दीवार है, यहाँ तक भी पानी आ गया था तो फिर इसलिए मैंने फिर ना मैं थोड़ा सा ना आलस करके और मैं लेट गई। जब मेरी आँख खुली तो पौने सात हो गई थे। पौने सात बजे फिर मैंने अपने बेटे को जगाया। तो मैंने बेटे को फटाफट से ना ब्रश करवाया और फिर वो फ्रेश होकर नहाकर तैयार हो गया। जब तक मैंने भिंडी विंडी काट ली है और फिर उसके बाद है ना खाना ना अब लेट हो पाएगा, बन पाएगा तो मैंने हस्बैंड है ना वैसे भी लेट जाएँगे क्योंकि वो अभी ना नहाकर ना गए हैं दूध लेने के लिए, दूध लेकर लौटेंगे, फिर उसके बाद पूजा वूजा करेंगे जब तक ना खाना इधर बन के तैयार हो जाएगा। उसको मैंने दही बड़े दे दिए है और वो निकल चुका है अपने स्कूल के लिए। तो स्कूल वाले भैया का ना मतलब कि ना जो ना वैन वाले भैया होते हैं, ऑटो वाले तो उनसे ना फ़ोन करके पूछा था वो आ रहे हैं कि हमें तो ये लग रहा था कि आज वो निकल ही गए क्योंकि सात बज चुके थे। तो ऊपर ही टाइम हो गया था क्योंकि पंद्रह मिनट के अंदर वो मतलब मैंने उठी थी पौने सात बजे उठी थी और सात बजे सात मतलब कि सात बजे में जब पाँच मिनट कम होते हैं, सात पचपन में और छः पचपन में इसको घर से निकलना होता है क्योंकि ऑटो वाले भैया ना छः पचपन का टाइम दिया हुआ है कि छः पचपन तक यहाँ पर मुझे खड़े मिलो। और फिर मैंने तो सोचा कि आज तो मतलब कि नहीं जा पाएगा स्कूल, आज तो हस्बैंड ही उसको छोड़ने के लिए जाएँगे, बट ऐसा नहीं हुआ था। वो ना फिर से ना क्या हुआ मतलब कि जब ऑटो वाले भैया आए, हस्बैंड आ गए थे, फिर उन उनकी उन, उन्हीं से फ़ोन कॉल करके मैंने पूछवाया तो वो बोल रहे कि अभी नहीं गए हैं, अभी ना थोड़ा सा टाइम है, क्योंकि वो घर से ही नहीं निकले थे। तो फिर बस फिर मैंने क्या, फिर तो मैंने बोली आराम से खा लो और फिर ना चले जाओ। तो फिर ना ये समझ लीजिए वो निकल गया था सात बीस तक फिर घर से निकल गया था, क्योंकि आज बारिश हो गई थी इसलिए ना वो खुद ही ना मतलब नहीं जाने के मूड में होंगे या फिर खुद ही लेट उठेंगे। वही मैं जो मैंने मेरी हालत हुई है मतलब मैं लेट उठी हूँ तो हो सकता है उन्होंने भी यही सोचा होगा कि आज रेनी डे हो जाएगा, बच्चों की छुट्टी भी हो सकती है, बट स्कूल से की स्कूल की तरफ से ऐसा कोई मैसेज वगैरह था नहीं और ना ऑटो वाले भैया आ गए थे और बच्चा भी स्कूल पहुँच चुका है। अब आज अब फिर फिर क्या था, फिर मैंने इधर ना आटा लगाया और दही बड़े इधर मैंने तैयार कर दिए थे। अब मुझे इधर बनानी है रोटियाँ, तो हस्बैंड जा रहे हैं तो जब तक ना हस्बैंड है ना हस्बैंड भी आ चुके हैं, दूध वगैरह लेकर आए हैं। तो दूध ना सुबह सुबह ले आते हैं क्योंकि शिवलिंग पे दूध चढ़ाना होता है, कच्चा दूध, और नहीं होता है, अगर दूध नहीं होता है कच्चा तो फ्रेंड्स है ना पूजा तो करनी करनी है, बिना दूध के कोई पूजा तो होती नहीं है। फिर ना जैसे कल शाम को जो मैंने फ्रिज के अंदर दूध गर्म करके रखा था ना, तो वो मतलब कि है ना उसमें से दूध कोई पीता नहीं है, ऐसे ही रखा हुआ होता है। तो वो दूध लेकर गए थे हस्बैंड और ना फिर उसमें से वो चढ़ा देते हैं, नहीं होता है ना तब की बात कर रही हूँ, वैसे अभी तो मिल गया था सुबह पूजा के वक्त पे। अब हस्बैंड तो आ ही चुके हैं, अब ना वो अपनी पूजा पाठ कर रहे हैं। इधर ना आटा मैंने फटाफट से लगा लिया, तवा गर्म होने के लिए रख दिया, आटा भी लग चुका है और इधर तवा ववा गर्म होकर रोटियां भी हो चुकी हैं, यानी कि खाना हो चुका है बिल्कुल बनकर कंप्लीट। अब आती है इधर दही बड़ा हस्बैंड को पैकिंग करने की बारी, क्योंकि आज है मतलब मंगलवार, तो आज हस्बैंड थे जो जाएंगे मंदिर, मंदिर जाएंगे फिर ना वहीं पर अपने स्टाफ ऑफ़िस के अंदर बैठ के ये दही बड़े वगैरह खा लेंगे। उनका खाना वगैरह तो मैंने पैक कर दिया, नहीं तो वो सुबह सुबह दही बड़े ही खा के चले जाते हैं। बिना मंदिर में मतलब कि पूजा नहीं करेंगे तो यहाँ पर मतलब कि ना खाना उनको चैन भी नहीं मतलब मिलता है बिना पूजा करे तो पाठ करे। तो अभी है ना दही बड़े में वैसे तो अगर नहीं, अगर मंगलवार होता है ना, कोई भी वार होता है, सोमवार वगैरह तो वो ना यहीं पर ना इनको खा लेते, बट ना मैंने ना इनको रख दिया, क्योंकि शाम तक लौटेंगे, फिर शाम को तो ना दाल चावल और रोटी सलाद बस यही होता है, तो दही बड़े मतलब खाए या ना खाएँ तो इसलिए मैंने उनके लिए पैक कर दिया है। तो मैंने ना ठंडा वाला दही लेकर आई हूँ, फ्रिज के अंदर रखा हुआ था, बिल्कुल ठंडा एकदम चिल्ड। दही बड़े भी एकदम से ठंडे हो रखे हैं, यानी कि बिल्कुल ठंडे हैं। तो अब मैंने ना दही बड़े मैंने निकाल दिए हैं, पानी में से नचोड़ नचोड़ के मैंने इस टिफ़िन के अंदर रख दिया है, दही ऐड कर दिया है, ऊपर से मैंने इसमें भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा मैं इसके अंदर काला नमक ऐड करे दे रही हूँ, बस इतना ही नमक ऐड करूँगी और बस चुटकी भर मैं डालूँगी इसके ऊपर नमक मिर्च। तो मैंने हस्बैंड से बोल लिया अगर आपको मीठी चटनी खानी है तो आप दुकान से ले लेना, क्योंकि मैंने मीठी चटनी नहीं बना पाई है। तो हस्बैंड से जब मैंने बोला तो वो बोल रहे हैं मीठी चटनी अभी कहाँ से मिल जाएगी, मतलब कि वो सोच रहे थे कि मीठी चटनी बनाई होगी, इस टिफ़िन के अंदर पैक कर दिए, बट मैंने नहीं, क्योंकि मैंने अचानक ही बना ली थी। जो डोसा वाला उड़द की दाल पीसी थी वो मैंने थोड़ी सी बचा ली थी, क्योंकि वो ज़्यादा हो गई थी और मैं फेंकती तो मतलब नहीं था, फिर मैंने कहा कि चलो दही बड़े ही बन जाएंगे, तो इसलिए मैंने ये बना दी। तो ये दही बड़े मैं देख कर आती हूँ, मतलब कि सबकी अपनी अलग अलग ना फरमाइश रहती है, कोई भी मतलब कि किचन तक आने को तैयार ही नहीं है। तो इधर ना मैं हाथों में सबका नाश्ता पहुँचाती रहती हूँ पहुँचाती रहती हूँ। तो इधर मैं खाना पैक करके तो दे आई, दही बड़े हस्बैंड का जो थे वो भी पैक करके दे के आई। तो देखिए ये दही बड़े ऐसे हैं, तो मैंने तो अभी ना कुछ भी नाश्ता वगैरह किया नहीं है, हल्का फुल्का नाश्ता करके फिर से मिलती हूँ आपसे। तो फ्रेंड्स ना वो ना मैं दही बड़े ना दे कर आई हूँ, जो मेरा लड्डू है उसके लिए, तो वो लड्डू खा लेगा उसको। फिर इसके अंदर दही ज़्यादा था, इसको मैंने रख दिया है उस उठाकर और उसको मैं फ्रिज के अंदर रख के आ गई हूँ, क्योंकि मैं भैया ना बिना पूजा पाठ के खाने वाली नहीं हूँ, तो इसलिए अभी मुझे बहुत ज़्यादा काम है। तो मैंने किचन वाला काम तो अपना निपटा लिया है, अब आती है इन बर्तनों को यहाँ से समेटने की बारी। बर्तन यहाँ से समेट लेती हूँ, वहाँ तक पहुँचा जाती हूँ, क्योंकि अब करना है बाथरूम की सफाई, यानी कि बाथरूम क्लीनिंग करनी है। सारा काम ना ख़त्म करने के बाद बाथरूम क्लीनिंग की बात आती है। तो बाथरूम ना, बाथरूम की सफाई करेंगे तो ऐसे ही नहीं हो जाएगी बाथरूम की सफाई। बाथरूम साफ़ करने में भी बहुत ज़्यादा वक्त लगता है। तो ख़ास करना जब दीवार बहुत ज़्यादा मैली हो, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मोटी परत बन चुकी हो मैल मिट्टी वाली, तो ये इसको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ब्रश घिसना पड़ता है। तो बस वही वाली बात हो जाती है। इधर गेट भी तो बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा था। तो, तो बस यही आ, सोच रही हूँ कि चलिए ब्रुश से ना किस तरीके से रगड़ूँ इसको। फिर मतलब कि मैंने पहले भी बाथरूम जब साफ़ किया था ना तो मैंने थोड़ा सा गर्म पानी में डिटर्जेंट पाउडर डाल के दीवारों के ऊपर डाला था, तब मैंने उसको ना साफ़ किया था। बट ना अभी तो ना सीलन वाला टाइम है, यानी कि बारिश हुई थी तो सीलन चारों तरफ़ हो रखी है। आप देख रहे हैं जो बगल में ना दीवारें मकान देख रहे हैं, दीवारें भी भींगी भींगी है ना। तो बस है ना अब थोड़ी सी ना घाम निकालिए, यानी कि हल्के हल्के सूरज निकल आए हैं। और आ, ये देख लीजिए मैं इस तरीके से पानी इसके ऊपर डालती जाऊँगी और ये साफ़ होता जाएगा। ये मई मतलब कि मई जून का महीना होता है ना, उस टाइम ना ये बहुत मुश्किल से साफ़ होता है। इसको पहले से पानी डाल के सारे जिद्दी मैल को ना पानी जो इस पर लगी हुई मिट्टी वगैरह होती है ना, उसको ना पहले ना गहलाना होता है, उसको फुलाना होता है, तब वो साफ़ होता है। और अभी तो इतना ज़्यादा मेहनत नहीं लग पा रही है, मतलब कि मेहनत लग तो रही है बट है ना ऐसा हो रहा है कि मैं बस इसके ऊपर ना ब्रश ना लगा रही हूँ और वो सारा का सारा मैं वो जो मैल मिट्टी था ना वो अपने आप ना छूटता जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा ना चौखटों के ऊपर था। तो इधर ना जो आप ये रो ये जो सिंचा देख रहे हैं, यानी कि रोशनदान देख रहे हैं ना ये, तो इधर ना मतलब ना इस पर ना ज़्यादा मिट्टी नहीं थी, वो इसलिए क्योंकि बारिश होती है ना कभी कभी तो इस साइड की इस तरफ पानी गिरता है, जहाँ पे ये, ये जंगले वगैरह लगे हो ना, इस साइड में पानी गिरता है, जिसके कारण से ना ये बिल्कुल धुला धुला सा साफ़ साफ़ सा है। नहीं तो मई जून के महीने में तो इस पर बहुत ज़्यादा मिट्टी जमा रहती है और बहुत इसको साफ़ करना पड़ता है। तो मैं तो ना मतलब कि साफ़ करती करती हूँ, चाहे ना पानी पड़े नहीं पड़े, क्योंकि मुझे ना कोई भी त्यौहार वगैरह आ जाता है ना तो उसको तो सफाई करनी होती है। मुझे सबसे अच्छा लगता है दीपावली का त्यौहार, क्योंकि ना उसके ना उसमें ना मतलब कि जितना भी रूम के अंदर सामान होता है सारा निकल के झड़क के और ना सारे ना प्रिंट वगैरह हो के तब उसके बाद ना इसको ना वापस से लगाया जाता है, उसको सेट किया जाता है रूम के अंदर। साफ़ सफाई हो जाती है, यानी कि मच्छर कीड़े मकोड़े छिपकली ये सब निकल जाती हैं बाहर और बिल्कुल साफ़ साफ़ सा हो जाता है। और ये होली और रक्षाबंधन है उस उस टाइम तो बस इसी तरीके से साफ़ सफाई करनी होती है। कहीं बाथरूम को इस तरीके से करना होता है, कहीं कुछ। तो दशहरे पे तो मैं यहाँ पर थी नहीं, मैं थी अपने मायके में, तो दशहरे पे मैंने सफाई नहीं कर पाई, यानी कि जेठ को सफाई, जेठ का महीना होता है ना उस टाइम में मैंने साफ़ सफाई नहीं कर पाई थी, क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले ही साफ़ सफाई करके गई हुई थी। बट है ना जब से मैं वहाँ से लौटी हूँ ना तो मतलब मैंने जितना सोचा नहीं था कहीं ज़्यादा मेरे को घर गंदा, सब कुछ किचन वगैरह सब कुछ मुझे गंदा मिला। तो बस मेरे ये समझ लीजिए मतलब कि यहाँ आने की जितनी खुशी नहीं थी उतना मतलब कि घर को हालात देख के, हाँ, हालात देख के मैं इतना ज़्यादा मैं अंदर से दुखी हो रही थी। बस यही लग रहा था कि अब मैं कैसे करूँगी और कब तक मैं इस काम को निपटा पाऊँगी, बस ये लगता था। बट सांस जब भी मुझे आई, जब मैंने पूरा घर, पूरा बाथरूम, पूरा किचन और पूरी छत मैंने इस तरह जब मैंने साफ़ कर दी, बिल्कुल झाड़ बटोर के मैंने साफ़ कर दी, बिल्कुल कचरा हटा के, तब मुझे चैन में चैन आया, तब मेरी सांस में सांस आई, ये समझ लीजिए।
तो अब ना फिर ना ये रह गया था, बाथरूम रह गया। अब एक दिन ना ये ये और रह गई, बालकनी और रह गई है। बालकनी की और क्लीनिंग करूँगी, उसका वीडियो और आपके साथ में आए, आपके पास आएगा, वो वीडियो आप और देखना ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है ना, प्लीज़ है ना मेरे वीडियो को ना आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे विश्वास है आप पर, आप ज़रूर ना अपने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे, क्योंकि मैं इस वीडियो को बना रही हूँ तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, कोई भी वीडियो बनाते हैं ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है ब्लॉग वीडियो में। तो फ्रेंड्स है ना सुबह मतलब कि मेरा ना रूटीन वाला वर्क है इसके अंदर। और फ्रेंड्स है ना मैं ना आ, किस तरीके से मैं आ, अपने ना मतलब कि घर को ना साफ़ सफाई रखती हूँ किस तरीके से क्या, और ये ही अपना ब्लॉग है। तो आप ना मुझे ये उम्मीद है कि आप सब मेरा सपोर्ट ज़रूर करेंगे। तो ये देख लीजिए फ्रेंड्स, सारी दीवार वगैरह तो हो चुकी हैं साफ़, और रह गई है गेट के पीछे वाली दीवार, तो उसको भी मैं साफ़ कर लूँगी। तो पहले मैंने कहा कि ये बाथरूम वाथरूम में झाड़ दूँ, पानी आनी आएगा तो वो ना किचन के अंदर भी जाएगा ना, तो इसलिए ना मैंने ना किचन के अंदर भी अभी साफ़ सफाई करना बाकी है। और फिर ना ये बाथरूम वाथरूम इसीलिए मैंने कहा कि इसको मैं बाद में इसको करके फिर मैं और काम है बाद में करूँगी, क्योंकि खाना मेरे पहले बनना था, खाना मैं बना के फ्री हो गई हूँ, बस हस्बैंड चले गए हैं, सब मतलब कि अपने बच्चे हैं जो स्कूल पहुँच गए हैं, बस टेंशन ख़त्म हो गई। फिर उसके बाद कितना भी मतलब कि वक्त क्यों ना लग जाए, तो काम है ना मतलब कि ख़त्म करके तभी चैन में चैन आता है, सांस में सांस आती है। तो ये लीजिए एक बाल्टी में हो गया है आज का काम। अगर ये ना मतलब कि गहली नहीं होती है, क्योंकि अभी ये ना बारिश का मौसम है, सीलन है, सीलन की वजह से ये गहला गहला सा रहता है ना, गीला गीला सा, तो इसलिए जल्दी साफ़ होगी, नहीं तो इनके ऊपर ना पानी डालना पड़ता ना, तो ये पूरे बाल्टी का पानी इसी में डाले डालने पे, इस बाथरूम की दीवारों पे डालने में ही चला जाता, तब जाके कहीं ये दीवार वाला मैल फूलता। बट ना थोड़ा सा काम अभी आसान हुआ है, चौमासे है ना इसलिए। तो अब चलिए इस इस मतलब कि आंगन को और धो लेती हूँ, इसको भी मैं साफ़ कर दूँ आंगन को धोकर। अब एक दिन ये और रह गई है, बालकनी रह गई है, इसको भी मैं साफ़ करूँगी। बालकनी और रेलिंग वगैरह ये सब साफ़ करना है मुझे, क्योंकि रेलिंग पर भी बहुत ज़्यादा मिट्टी है। अभी मैं रूम रूम की सफाई, छत पे सफाई, किचन की सफाई, ये सारा मतलब कि धुली हूँ और खाली है ना। कंटेनर जो रूम के अंदर रखे हैं, जो टाड़ के ऊपर कंटेनर है, वो मैंने नहीं धो पाए हैं, छज्जे के ऊपर रखे हुए हैं। और तो मैंने सारे के सारे मतलब कि धो दिए हैं। तो इधर ना जैसे कोई साबुन वगैरह बच जाता है ना, नहा नहाने वाला साबुन होता है और कोई भी बच जाता है, जैसे छोटे छोटे टुकड़े बचते हैं ना, तो उसको ना यहीं पे रख देती, जहाँ पे अभी मैं झाड़ू से ना कर रही थी ना, यहाँ पे रख देती। शैम्पू के पाउच वगैरह होते हैं, बच जाते हैं, साबुनदानी के अंदर रखे होते हैं, तो उसको यहीं रख देते हैं। फिर ना मतलब कि यहाँ पे रखे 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 रखे, जैसे ना बारिश हुई और जैसे पानी में गहल जाते हैं तो वो फूल जाता, तो वही यहाँ पे लगा हुआ था, तो झाड़ू से मैंने वो भी धो दिया है, क्योंकि ना उस वो साबुन घिल चुका था तो उसका पता ही नहीं था पा, पानी आने के कारण वो कहाँ गया। बट ना यहाँ पे साबुन साबुन रह गया था तो मैंने उसको भी धो दिया है साफ़ कर दिया है बाथरूम भी झाड़ दिया है। तो चलिए अब अगर ना आ, मतलब कि ये तो हो चुका है अब आती है किचन की बारी इसको तो मैंने साफ़ कर ही दिया है। तो ये थोड़े से शैम्पू वगैरह एक दो पाउच पड़े हुए थे उसको मैंने रख दिया सही करके। अब किचन का निपटा लेती हूँ किचन बाकी है क्योंकि झाड़ू वाड़ू लगाई ना और साफ़ किया है तो ये छिटक गया है। तो अभी किचन का तो बस ना यही था मतलब कि अब आप सोच रहे हैं काम ख़त्म हो गया है बट ना काम अभी ख़त्म यहाँ पर नहीं हुआ है। अब ये बाथरूम की सफ़ाई करने के बाद फिर मैं आ जाती हूँ ये किचन की सफ़ाई करने के लिए। खाना वाना बनाया था। खाना बनाने के बाद फिर से ना मैं ये सोच रही थी कि चलिए तभी करूँगी, पहले मैं बाथरूम को सफ, साफ़ कर दूँ, उसके बाद मैं किचन को करूँगी। तो किचन को साफ़ करके फिर मैं जाऊँगी छत पे। छत पे जो भी ना कबाड़ उड़ रखा हुआ बारिश, क्योंकि बारिश हुई है आपको तो पता है, टीन है, टीन में तो पानी टपकता ही है तो बस ना फिर क्या है। वो देखूँगी कहाँ कहाँ पानी गिरा है, कहाँ कहाँ नहीं गिरा है, बस उसको साफ़ करना है। तो फ्रेंड्स, हो गया है मेरा आज का बाथरूम क्लीनिंग वाला काम, क्योंकि यही मेरा सर दर्द बना हुआ था, बाथरूम क्लीनिंग नहीं हो पा रही थी। बहुत दिन से सोच रही थी करने का कि बाथरूम क्लीनिंग कर लूँ और साफ़ सफाई हो जाएगी तो सही रहेगा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स ना मेरा ये काम है ना यहाँ का नीचे वाले जो यहाँ का काम था बरामदे का, किचन का, ये सारा ख़त्म होता है। अब जाऊँगी छत पे, छत का काम स्टार्ट होगा। तो आज की ब्लॉग में यहीं तक लेकर आई हूँ वीडियो, यहीं पर करती हूँ समाप्त। Bye bye, take care.